दोस्तो अगर आप सभी ने जी टीवी पर परसारित हो चुके सी लिल तुस से है रापता जरूर दिखाओगा तो आपको उसमें कल्यानी मलहार का किरदार ने भाचुकी अबीनेतरी रीमशेक का किरदार तो यादी होगा जो आज भी अपने इस किरदार से इतनी जादा ने जाती है तभी तो दर्शक भी इने काफी जादा पसंद करते हैं और इनकी तारीफे करते नहीं ठकते लेकिन दोस्तो आपको जानकर हैरानी होगी कल्यानी मलहार का किरदार ने भाचुकी अबीनेतरी रीमशेक के आज सिर्फ दर्शक ही नहीं बलकि बॉलीवुड के चा कार्तिक आर्यन का जो अभी नेतरी रीमशेक के दिवानों में गिने जाते हैं आपको बता दे कार्तिक आर्यन इनकी खुबसूरती के बड़े फैन है इनका कहना है कि टीव इंडस्ट्री में तो सारी एक्ट्रेस मेकप लगाकर सुन्दर दिखती है और रीमशेक तो बिना म में होते हैं जिनके पीछे आज सारी लड़कया पागल है और ये तो अन सर्वी छोड़ अभी नेतरी रीमशेक के दिवाने हैं कि बता दे कि भले ही इनहोंने इनके साथ कभी काम ना किया हो और ये इनके गुड़ बीहेवयर के दिवानेह जिनका कहना है कि रीम शेक हर किसी के साथ बड़ा अच्छा रिस्ता रखती है हर किसी को इजद देती है और बड़े छोटे का आदर सम्मान करती है इसलिए ये इनके आज दिवाने बढ़ गए है अक्षि कुमार के बाद रीम शेक के दिवानम में एक नाम अभी नेता करन सिंग ग्रोवर का भी आता है तो रीम शेक को बहुत पसंद करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जाते हैं करन सिंग ग्रोवर भी काफी समय से टीव इन्रस्टिक एक हिस्सा रहे हैं इसलिए जब इन्होंने रीम शेक का शो नीर भरे तेरे नेना देवी देखा था जहां रीम शेक की एक्टिंग और क्यूटनेस इन्हें इतना पसंद आई थी कि ये इनके दिवाने बन बैठे थे इस लिस्ट के आखरी कड़ी में नाम दर्ज होता है पुनर विवा फेम एक्टर गुर्मीत चोधरी का जो रीम शेक के दिवानों के लिस्ट में सामिल होते हैं जिने भी रीम शेक की खुबसूरती बहुत पसंद है और जब भी इन्हें पूछा जाता है कि टीवी इंडेस्ट क poking से अभी नेत्री जो इनकी पतनी से भी सुंदर को अब्हें बिलेते हैं और भी नेतरी नहीं आए कर सकती तो दोस्तों इन अभी नेताओं की तरह क्या भी रीम-शेक के दिवाने हैं अगर हाँ तो आप अपने राय Kuris में कमेंट करके ज़ूर जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले